मतदान के दिन मतदान की प्रक्रिया शुरू करने से पहले Mock Poll यानी कि दिखावटी मतदान किया जाता है। इस प्रक्रिया के द्वारा मतदान अभिकर्ता संतुष्ट होते हैं कि चुनाव प्रक्रिया प्रारंभ के समय ईवीएम मशीन में पहले से टोटल वोट पोल की संख्या शून्य थी और ईवीएम मशीन प्रॉपरली वर्क कर रही है। आपको स्क्रीन पर Mock Poll का सीक्वेंस दिख रहा होगा। हर स्टेप के बाद एक छोटी सी वीडियो क्लिप दिखेगी जो हर स्टेप की समझ विकसित करेगी। Mock Poll का सबसे पहला स्टेप होता है कि सबसे पहले आपको सीयू यानी कि कंट्रोल यूनिट, बीयू यानी कि बैलेटिंग यूनिट और वीवीपैट को आपस में जोड़ना होगा, जिसके वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप देख सकते हैं। इसका जो दूसरा स्टेप है वो ये है कि कंट्रोल यूनिट को पीछे के ऑन ऑफ बटन से ऑन करना होगा। इसका जो तीसरा स्टेप है वो ये है कि कंट्रोल यूनिट मशीन का टोटल बटन दबाकर मतदान अभिकर्ता यानी कि पोलिंग एजेंट को सीयू डिस्प्ले यानी कि कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले पर दिखाना होगा कि इसमें टोटल वोट पोल की संख्या शून्य है। अब Mock Poll करवाने के लिए पीठासीन अधिकारी कंट्रोल यूनिट का बैलेट बटन दबाएंगे और पोलिंग एजेंट से अपने मनपसंद के उम्मीदवार को बैलेटिंग यूनिट के बैलेट बटन से दिखावटी मतदान करने को कहेंगे। ठीक इसी तरह सभी मतदान अभिकर्ताओं को नोटा सहित दो दो बार दिखावटी मतदान करने को कहा जाएगा। Mock Poll की कम से कम संख्या 50 तक रखी जाए। इसके बाद पीठासीन अधिकारी टोटल बटन दबाकर कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले पर टोटल वोट पोल्ड की संख्या 50 दिखाएंगे। इसके बाद Mock Poll की प्रक्रिया को समाप्त करने के लिए कंट्रोल यूनिट के क्लोज बटन को दबाया जाएगा। इस बात की पुष्टि करने के लिए कि अब कोई मतदान नहीं हो सकता है, किसी भी मतदान अभिकर्ता से बैलेट बटन दबाने के लिए कहा जाएगा और यह दिखाया जाएगा कि कंट्रोल यूनिट के डिस्प्ले पर इनवैलिड शो हो रहा है, मतलब अब मतदान नहीं हो सकता है। अब है सातवां स्टेप। अब कंट्रोल यूनिट के रिजल्ट सेक्शन के बाहरी और भीतरी कवर को खोलेंगे। सबसे पहले रिजल्ट बटन दबाएंगे और मतदान अभिकर्ताओं को सीयू डिस्प्ले पर टोटल Mock Poll की संख्या दिखाएंगे। जब वो संतुष्ट होंगे तो क्लियर बटन दबाया जाएगा। जैसे ही क्लियर बटन दबाया जाएगा, सीयू डिस्प्ले पर जो टोटल Mock Poll की संख्या 50 थी वो एक एक करके डिलीट होने लगेगा।
कोशिश करें कि कोई मतदान अधिकारी Mock Poll की पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी कर लें। अब इसके बाद ईवीएम मशीन को सील करने की प्रक्रिया शुरू होती है, जो हम अगले वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी जानकारी आप तक साझा की गई वो आपको अच्छे ढंग से समझ में आई होगी। और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो को प्राप्त करने के लिए आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो वीडियोज़ आने वाले हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको प्रॉपरली मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत।